Okay, so sorry for the inconvenience जो भी है। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था कि ये जो आपकी बेसिस है, इन बेसिस की मदद से हम लोग sigma X, sigma Y, sigma Z लिखते हैं। और अब लोग हम देखेंगे कि ये जो हैं वो किस तरीके से ऑपरेट करते हैं इनके ऊपर और रिजल्ट क्या देते हैं, राइट। और इनका कुछ स्पेसिफिक नाम है, उन नाम के अकॉर्डिंग इसका हम लोग काम देख लेंगे। सपोज मैं इस सिग्मा एक्स का एक्शन देखता हूँ इस स्टेट के ऊपर, ऑपरेट कराता हूँ जीरो स्टेट पे, तो मेरे को रिजल्ट मिलता है दूसरी स्टेट जो कि हमारी डाउन स्टेट या फिर बोलो वन वाली स्टेट। सिमिलरली जब ये सिग्मा एक्स ऑपरेट होता है हमारी लो स्टेट पे तो मिलती है हमको हाई स्टेट। इस तरीके से इसका नाम रखा गया है फ्लिप ऑपरेटर। फ्लिप का मतलब ही क्या है, ये हमारी स्टेट को फ्लिप कर देता है, राइट। ऐसे आप लोग रिमेंबर कर सकते हो। नाउ सिग्मा वाई जब ऑपरेट होता है हमारी जीरो स्टेट पे तो मिलता है हमको आयोटा और हमारी दूसरी स्टेट। सिमिलरली जब हमारा सिग्मा वाई ऑपरेट करता है वन स्टेट के ऊपर तो मिलता है माइनस आयोटा जीरो स्टेट। इस एक्शन को ध्यान रखते हुए इसका नाम रखा गया फेस शिफ्ट एंड फ्लिप। मतलब यहाँ पर कुछ फेस इंट्रोड्यूस करेगा और साथ ही साथ स्टेट को फ्लिप कर देगा, इसलिए हम लोग सिग्मा वाई को बोलते हैं flip phase shift and flip operator. अब हम लोग देखते हैं सिग्मा जेड के बारे में। तो सिग्मा जेड जब हम ऑपरेट करते हैं जीरो स्टेट पे तो मिलता है हमको जीरो स्टेट, और अगर हम लोग सिग्मा जेड को वन स्टेट पे ऑपरेट करते हैं तो मिलता है माइनस वन। तो यहाँ पर भी ये जो है सिर्फ और सिर्फ फेस इंट्रोड्यूस करता है, इसलिए इसको बोलते हैं phase shift operator sigma Z को। तो नाम क्या है, सिग्मा एक्स का नाम है फ्लिप ऑपरेटर, सिग्मा वाई का नाम क्या है phase shift and flip operator, और सिग्मा जेड का काम क्या है, सिर्फ और सिर्फ फेस इंट्रोड्यूस कराना। याद रखिएगा ये प्रॉपर्टी। इसको मैंने यहाँ पर कुछ वेरीफाई भी किया है कि सपोज ये आपका सिग्मा एक्स है और ये हमारी कोई स्टेट है वन, राइट, ये सॉरी जीरो स्टेट है, राइट, ओके। सो जब मैं इस पर ऑपरेट कराता हूँ तो रिजल्ट निकल के आता है वन वाला, जस्ट मल्टीप्लाई, तो हमारा ये आ गया रिजल्ट। अब मैं सिग्मा वाई का जीरो के साथ एक्शन देख लेता हूँ तो मेरे को ये रिजल्ट निकल के आता है। तो ये मैंने कुछ प्रूव किया है, आप लोग ये प्रूव कर सकते हो, बट आपको एट द एंड रिजल्ट क्या याद रखना है, ये आपके सिक्स रिजल्ट आपको याद होने चाहिए कि सिग्मा एक्स जीरो स्टेट पे होगा तो वन मिलेगा, वन पे करेगा तो जीरो मिलेगा, सिग्मा वाई जीरो पे करेगा तो आयोटा वन मिलेगा, और अगर सिग्मा वाई वन पे करेगा तो माइनस आयोटा जीरो स्टेट मिलेगी। सिग्मा जेड जीरो के साथ करेगा तो जीरो आएगा, और सिग्मा जेड वन के साथ करेगा तो माइनस वन स्टेट आएगी। ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। गॉट इट। अब हम लोग बात करते हैं मेन प्रॉब्लम की।
तो क्वेश्चन में बोला गया था कि A naught, A one, A two, A three ये किस तरीके से रिलेटेड है या फिर हमको फाइंड आउट करना है इनकी वैल्यू इसके मैट्रिक्स एलिमेंट की मदद से। तो पहली बात तो मैट्रिक्स मालूम होनी चाहिए, राइट, और मैट्रिक्स के एलिमेंट्स निकालने के लिए मेरे को स्टेट्स मालूम होनी चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, जो हमारे स्टेट्स स्टैंडर्ड हैं उन्हीं स्टेट्स पर इस एक्स मैट्रिक्स के एक मैट्रिक्स एलिमेंट को मैं फाइंड आउट करूँगा। तो मैट्रिक्स एलिमेंट फाइंड आउट करने के लिए सिंपल जो Quantum Mechanics का हमारा पोस्टुलेट्स है वो कुछ इस तरीके से डिफाइन है कि सपोज हमारा कोई आपका ऑपरेटर ए है या फिर मैट्रिक्स ए है, और अगर इसके मैट्रिक्स एलिमेंट किसी स्टेट you आई में आपको फाइंड आउट करने हैं या फिर यू आई बेसिस पे हमको फाइंड आउट करने हैं, तो हम लोग कुछ इस तरीके से लिखते हैं लाइक this, और ये हमारा निकल के आता है ए आई जे एलिमेंट्स। ठीक है, ये हमने पिछली वाली ट्यूट में भी किया था। सो, अब हमारा काम क्या है कि हमारे पास दो स्टेट हैं और इन स्टेट की मदद से हमको इसके मैट्रिक्स एलिमेंट हमको फाइंड आउट करने हैं। गॉट it? तो अब कुछ इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। अगर मैं इस फॉर्मूले में पुट करूं, सपोज मैं इसमें फॉर्मूले में पुट करता हूं कुछ इस तरीके से लाइक this, okay. सो अगर मैं यहाँ पर पुट करता हूँ कि अगर एक्स वन वन एलिमेंट्स मेरे को फाइंड आउट करने हैं, जो आपकी मैट्रिक्स है वो कुछ इस तरीके से डिफाइन है, ठीक है। तो अगर ये वाला एलिमेंट हमको फाइंड आउट करना है तो मेरे पास ये रिजल्ट आना चाहिए। ये वाला एलिमेंट अगर ये वाला चाहिए तो कुछ इस तरीके से मेरे को पता होना चाहिए, ये चाहिए तो ये मालूम, ये होना चाहिए तो ये मालूम। तो सबसे पहले हम लोग मैट्रिक्स एलिमेंट निकालने का प्रोसीजर देख लेते हैं, then इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप। तो मैट्रिक्स एलिमेंट निकालने के लिए आपको पहले चीज़ मालूम होनी चाहिए ये वाली क्वांटिटी, साथ ही साथ ये वाली क्वांटिटी। तो पहला काम क्या है कि आप लोग निकालोगे ये वाली क्वांटिटी। तो आपके पास x जो है वो कुछ इस तरीके से डिफाइन था। ये अगर ऑपरेटर है, ये भी एक ऑपरेटर है, ये भी ऑपरेटर, ये भी ऑपरेटर, ये भी ऑपरेटर। तो अगर इस कंप्लीट ऑपरेटर को मैं ऑपरेट करता हूँ किसी स्टेट जीरो स्टेट पे, तो रिजल्ट क्या निकल के आता है देख लेते हैं। नाउ यहाँ पर दोनों साइड में इस स्टेट को लिखता हूँ और ऑपरेट कराता हूँ वन बाई वन, ठीक है। तो आइडेंटिटी जब इस स्टेट पे ऑपरेट होगी तो क्या मिलेगा हमारा, same state. Now sigma x अगर जीरो स्टेट पे करेगा तो क्या मिलेगा, one state, right. So similarly आपको ये रिजल्ट याद होने चाहिए थे जो कि मैंने अभी डिफाइन किया था। तो अब देख सकते हैं आप लोग कि ये सिग्मा एक्स जीरो पे स्टेट पे डिफाइन हुआ तो हमारा फिलिप हो गया, वन आ गया। वाई वाला जीरो के साथ वन आएगा, आयोटा भी आएगा। जेड का अगर जीरो के साथ है तो जीरो वाली स्टेट आएगी। तो इस तरीके से हमारे पास एक रिजल्ट निकल के आ गया ये, गॉट it. Now similarly ये वाला रिजल्ट हमको फाइंड आउट करना है कि इस एक्स स्टेट को हम ऑपरेट कराएंगे, सॉरी एक्स ऑपरेटर को ऑपरेट कराना है वन स्टेट में, तो क्या होगा, ये वाली वन स्टेट हर एक ऑपरेटर के साथ शिफ्ट हो जाएगी, राइट। शिफ्ट का मतलब साथ में आ जाएगी और फिर हम लोग रिजल्ट देख लेंगे। तो आइडेंटिटी के साथ करोगे तो सेम स्टेट, सिग्मा एक्स का वन के साथ करोगे तो जीरो आ जाएगा, सिग्मा वाई का वन के साथ करोगे तो माइनस जीरो आएगा और जेड के साथ करोगे तो माइनस ये आएगा। तो एक रिजल्ट हमारा ये आ गया, राइट। अब हमारे पास दो रिजल्ट आ गए। जब मैट्रिक्स एलिमेंट में हमारे ये दो रिजल्ट मिल जाते हैं, लाइक this और दिस, तो अब हमारे पास फाइंड आउट करने के लिए क्या चीज़ें बची हैं, एक ये वाली, एक ये वाली, एक ये वाली और now this one. मतलब अब हमको करना क्या है कि ये जो रिजल्ट निकल के आया इस पे हम लोग प्रोजेक्ट कराएंगे एक बार ये वाली स्टेट और एक बार ये वाली स्टेट पर, ठीक है। तो हमको क्या करना है कि सिमिलर मतलब सिंपली हमको ये वाली स्टेट ऑपरेट करानी है। तो अब देख लेते हैं कि जब मैं इसके साथ जीरो वाली स्टेट का इनर प्रोडक्ट लेता हूँ, जीरो वाली स्टेट का इनर प्रोडक्ट लेता हूँ, तो आप देख सकते हो कि जीरो वाली स्टेट इसके साथ भी जाएगी, इसके साथ भी जाएगी, इसके साथ भी जाएगी और इसके साथ भी जाएगी। Got it. अब यहाँ पे देख सकते हो ये नंबर है तो बाहर आएगा, जीरो का जीरो के साथ वन आएगा, जीरो का वन के साथ जीरो आएगा, जीरो का वन के साथ जीरो आएगा, जीरो के साथ जीरो आएगा। ये रिजल्ट मैं इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि जो हमारी स्टेट जीरो और वन स्टेट जो होती है ना, ये आपस में होती है ऑर्थोगोनल, और ऑर्थोगोनल स्टेट का जो इनर प्रोडक्ट होता है वो क्या कहलाता है हमारा, जीरो होता है। तो मैं यहाँ पर वही रिजल्ट यहाँ पे यूज कर रहा हूँ और वो वैल्यू यहाँ पे पुट कर रहा हूँ। तो इस तरीके से हमारा ये जो एलिमेंट है, ये जो एलिमेंट जिसको हम लोगों ने एक्स वन वन बोला था, वो हमारा रिजल्ट निकल के आता है A naught plus A three, ठीक है। तो इसके साथ जब मैंने जीरो स्टेट को या कह सकता हूँ कि इस रिजल्ट को जब मैं जीरो स्टेट पे प्रोजेक्ट करा रहा हूँ तो रिजल्ट निकल के आता है ये। अब सिमिलरली अब इसके साथ मैं वन का मल्टीप्लाई करूँगा या फिर इनर प्रोडक्ट लूँगा वन के साथ, तो वन के साथ लोगे तो आप खुद देख सकते हो कि वन के साथ जब इसका इनर प्रोडक्ट होगा तो ये टर्म जीरो आएगा, वन का वन के साथ होगा तो ये सर्वाइव करेगा ये वन वाला, ठीक है, और ये वाला भी सर्वाइव करेगा आयोटा ए टू वाला, और ये भी जीरो हो जाएगा। तो अब अगर मैं वन के साथ लेता हूँ इसका तो रिजल्ट क्या आना चाहिए, आप यहीं से देखिए वन के साथ तो आप डायरेक्ट बताइएगा, तो ये हो जाएगा जीरो, तो यहाँ जीरो आ जाएगा, प्लस वन का वन के साथ ए वन आ जाएगा, प्लस ये वन और वन है तो आयोटा ए टू बचेगा, और ये आपका आ जाएगा जीरो, और ये हो जाएगा हमारा कौन सी स्टेट वन एक्स जीरो वाली, तो ये बचेगा हमारा एक्स टू वन, ठीक है। तो हमारा एक रिजल्ट आ जाएगा ये।
अब ये हमारे हो गए जीरो स्टेट के साथ। अब हम लोग दोनों काम करते हैं इस स्टेट के साथ। तो मेरे पास ये रिजल्ट है। अब इसमें हम लोगों को इनर प्रोडक्ट लेना किसके साथ, जीरो स्टेट के साथ। जब जीरो स्टेट के साथ आप लोग इनर प्रोडक्ट लोगे तो रिजल्ट क्या आएगा, इसके साथ सर्वाइव करेगा और बाकी के साथ जीरो हो जाएगा। तो क्या क्या बचेगी क्वांटिटी, एक ये बचेगी और ये बचेगी। तो इस तरीके से जो हमारा रिजल्ट निकल के आएगा वो आ जाएगा A one minus iota A two. Equation number two, एक हमारी इक्वेशन ये निकल के आई थी अभी, ये एक ये एक ये हो गई है, ठीक है, जिसको मैंने यहाँ पे लिख दिया है। सिमिलरली ये वाली भी। अब हमारा जो पुराना रिजल्ट था ये वाला, इस पे हम लोग अगर वन वाली स्टेट का इनर प्रोडक्ट लेंगे तो ये वाली सर्वाइव करेगा और ये वाला भी सर्वाइव करेगा। तो इस तरीके से हमारा सर्वाइव क्या बचा, A naught minus A three वाला टर्म, तो A naught minus A three वाला टर्म। तो इस तरीके से हमारे पास चार इक्वेशन है, गॉट it. तो चार इक्वेशन हमारे कौन कौन सी आ गई हैं, X one one, X one two, X two one और एक्स टू टू। ये चार इक्वेशन हमारे निकल के आ चुकी हैं और इन चार इक्वेशन की मदद से मेरे को A naught, A one, A two, A three find out करने हैं। तो इस तरीके से मेरे पास चार इक्वेशन है, चार और नौ ने मैं सॉल्व कर सकता हूँ। इन दोनों की मदद से ए नॉट निकाल लूँगा, ए थ्री निकाल लूँगा, इन दोनों की मदद से मैं ए वन और ए टू फाइंड आउट कर लूँगा। तो ये सिंपली हमारा रिजल्ट निकल के आ जाएगा कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर मैं इस इक्वेशन और इक्वेशन को फॉलो करूँ, equation number one and equation number four, तो अगर दोनों को ऐड करूँगा तो ए नॉट की वैल्यू आ जाएगी कुछ इस तरीके से। सिमिलरली ए वन निकाल सकते हो, ए थ्री निकाल सकते हो और ए टू निकाल सकते हो। चार इक्वेशन चार अननोन हमारे इस तरीके से फाइंड आउट हो जाएंगे। और यही क्वेश्चन में पूछा गया था कि आपके जो A naught, A one, A two, A three आपके किस तरीके से ऑब्टेन, मतलब ऑब्टेन करना था मैट्रिक्स एलिमेंट एक्स के साथ, ठीक है। तो ये हमारा रिजल्ट आ जाएगा। अब हमारा बचा है क्वेश्चन नंबर थर्ड। अगर इस क्वेश्चन में थोड़ा बहुत डाउट है ना तो आप लोग सेल्फ कीजिएगा। प्रोसीजर मैंने आपको बता दिया है, सिर्फ और सिर्फ इनर प्रोडक्ट लेना है और पहले ऑपरेट कराना है, then उसके बाद इनर प्रोडक्ट लेना है। मैट्रिक्स एलिमेंट का और अच्छे तरीके से आपको समझना है तो आप इसके पिछले वाला क्यूज जो था उसमें मैंने डिफाइन किया अच्छे तरीके से, तो I think वो चीज़ आप लोगों ने देखी होगी। मैट्रिक्स एलिमेंट कैसे फाइंड आउट करते हैं वहाँ से भी आप लोग सीख सकते हो। तो अब जो हमारा लास्ट इसका पार्ट बचा है वो देख लेते हैं। लास्ट पार्ट में बोला गया था कि आपके पास एक मैट्रिक्स गिवन थी कुछ इस तरीके से और प्रूव करना था कि यूनिटरी है, ठीक है। तो अगर किसी मैट्रिक्स को यूनिटरी प्रूव करना है तो उसके साथ एक कंडीशन फॉलो होनी चाहिए, क्या कि उस मैट्रिक्स का अगर हम लोग कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेने के बाद ट्रांसपोज करें, जिसको हम लोग बोलते हैं डैगर, मतलब यू यू डैगर या फिर U dagger U is equal to क्या होना चाहिए, आइडेंटिटी, गॉट it. तो अब मैं क्या करता हूँ कि इस मैट्रिक्स का ये जो लिखा था इसका मैं डैगर लेता हूँ या फिर कह सकते हो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, और साथ ही साथ मैं इसका ट्रांसपोज लेता हूँ, तो कुछ इस तरीके से मेरा आंसर आता है। क्या करना है आपको कि इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेना है, तो हमारा आयोटा की जगह माइनस आयोटा आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर T one, T two, T three हमारे हैं पॉलीमेट्रिसेस। जब इन पॉलीमेट्रिसेस का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेते हो और ट्रांसपोज लेते हो तो हमारे पास रिजल्ट निकल के आता है लाइक दिस, ठीक है। तो ये है इन शॉर्ट क्या याद रख सकते हो कि यहाँ पर आयोटा की जगह माइनस आयोटा मैंने शिफ्ट कर दिया, लॉन्ग ना हो इसलिए ये चीज़ मैंने इन शॉर्ट कर दी। आप देख सकते हो, प्रैक्टिस के लिए कर सकते हो कि B naught identity plus iota B one sigma X plus iota B two sigma Y plus iota B three sigma Z. ये एक मैट्रिक्स है। अब इसमें करना क्या है आपको, पहले तो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेना है, देन इसके बाद हमको इसको ट्रांसपोज करना है, तो आपके पास रिजल्ट आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा। ये चीज़ मैंने की है, बट लॉन्ग वीडियो ना हो इसलिए मैं इन शॉर्ट लिख रहा हूँ। ये रिजल्ट आपके साथ आएगा। सिमिलरली नीचे वाले पोर्शन के साथ भी मैंने वही चीज़ की है। अब दोनों का हमको क्या लेना है, प्रोडक्ट लेना है। तो जब हम प्रोडक्ट लेते हैं तो हम लोग प्रोडक्ट में क्या करेंगे, यू वन सॉरी यू जो था पहले वो लिख लिया और यहाँ पे यू डैगर लिख लिया। अब हमको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है एक एक टर्म के साथ। जब मल्टीप्लाई करोगे इसका इसके साथ, इसका इसके चारों के साथ, तो हमारे साथ हमारे पास कुछ रिजल्ट निकल के आएगा लाइक दिस। कैसे देख लेते हैं। यहाँ पे T naught, T one, T two, T three को मैंने फिर से यहाँ पे डिफाइन कर दिया कि iota sorry identity sigma X, sigma Y और सिग्मा जेड, ठीक है। अब यहाँ पर जब आप मल्टीप्लाई करोगे ना तो कुछ टर्म्स ऐसे आएंगे जहाँ पर हम लोग पॉलीमेट्रिक्स की प्रॉपर्टीज़ को यूज कर सकते हैं। जैसे मैं कुछ बता दे रहा हूँ कि जब आप मल्टीप्लाई करोगे सिग्मा एक्स वाले को, तो सिग्मा एक्स वाले का जब मल्टीप्लाई होगे सिग्मा एक्स के साथ तो सिग्मा स्क्वायर बना, फिर सिग्मा एक्स का सिग्मा वाई के साथ, सिग्मा जेड का सिग्मा एक्स के साथ। तो आपको यहाँ पर ये चार प्रॉपर्टी फॉलो करनी है। जब आप लोग फॉलो करोगे तो आपके साथ इन दोनों का जब प्रोडक्ट लोगे तो आपके पास जो ऊपर वाले पोर्शन में बचेगा ये बनेगा। सिमिलरली नीचे वाले पोर्शन में भी आपको रिजल्ट ये आ जाएगा। और इन दोनों को सॉल्व करोगे तो आपके पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स निकल के आएगी। तो ये चीज़ यहाँ से प्रूफ हो जाती है कि U U dagger equal to अगर आइडेंटिटी है तो ऐसी मैट्रिक्स होती है हमारी यूनिटरी मैट्रिक्स, ठीक है। तो ये हमारी पहली प्रॉब्लम थी कंप्लीट, और आई होप यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। पॉलीमेट्रिक्स का यूज आपको मालूम होना चाहिए और साथ ही साथ इसके साथ आप लोग वर्क कीजिएगा, थ्री क्रॉस थ्री के साथ भी कीजिएगा, पेपर में आने के चांसेस हैं पॉलीमेट्रिक्स के रिगार्डिंग क्वेश्चन। तो आई होप ये क्विज का सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पुट कर सकते हो। तब तक के लिए bye and all the best for internals. Thank you.